मैं अपने ज़िंदगी को कुछ इस कदर शान से जीता हूँ, मुझसे टकराने वालों को औकात दिखा देता हूँ। मित्रों, नमस्कार, मैं नरेश कुमार अपने यूट्यूब चैनल BIHARI LAL से। मित्रों, कल मुजफ्फरपुर के सरकारी बस स्टैंड ईमलीचट्टी में कल कुछ जो हुआ बहुत ही दुखद रहा। एक परिवहन विभाग की अनाउंसर मिंकू देवी को भी पीटकर पुलिस ने हाथ तोड़ दिया। यह एक बहुत ही दुखद स्थिति है और वह पुलिस ने अपना औकात बताने का प्रयास किया। मामला यह था कि मोतीपुर थाना के एक दारोगा हेमंत कुमार पटना से आ रहे थे और वह एक प्राइवेट बस जो बिहार सरकार के परिवहन विभाग द्वारा अंडरटेकिंग के तहत चल रहा है, उससे वो सवार होकर के इमली चट्टी पहुँचते हैं। बस के चालक ने उनसे कहा कि महज 10 मिनट में चलते हैं, लेकिन उसने लगा दी एक घंटा। और इस पर दरोगा महोदय हेमंत कुमार गुस्सा में आ गए। बहस हुई और बहस के बाद स्थानीय पुलिस भी आ गई, डंडा चला, कई लोग घायल हुए, अफरा तफरी तफरी मची और महिला कर्मी मिंकू देवी जो परिवहन विभाग में अनाउंसर के पद पर थी, जब देखी कि हल्ला हो रहा है तो बाहर निकली तो देख रहा देखी कि डंडेबाजी हो रही है। वह तुरंत अपने विभाग के बड़े अधिकारियों को मोबाइल पर सूचना दी। फिर क्या था, पुलिस कर्मियों ने उनके साथ भी बदतमीजी की, उनका मोबाइल छीन लिया और उनको पीट पाट कर हाथ तोड़ दिया। और करीब आधे पौन घंटे तक परिवहन विभाग के बस स्टैंड पर अफरा तफरी मची रही। बाद में पुलिस ने तीन लोगों को हिरासत पर हिरासत में ली और थाने पर गई। हिरासत में जो लिए गए उसमें राजधन शर्मा, जो जय हनुमान बस ट्रेवल्स का ड्राइवर था, उसको गिरफ्तार की, एक उपचालक को गिरफ्तार किया और एक अन्य व्यक्ति को गिरफ्तार करके थाने पर ली गई। काफ़ी ड्रामेबाजी चली, दोनों तरफ से बात हुई और लगा कि यह मामला तूल पकड़ने वाला है, तो आपस में समझौता हुआ और तीनों जो हिरासत में लिए गए उनको छोड़ा गया और सूचना अब तक जो प्राप्त हो रहा है कि शायद एफआईआर भी नहीं हुई। मित्रों, महिला कर्मी एवं परिवहन विभाग के कई कर्मचारी जिलाधिकारी के सामने आकर के प्रदर्शन किए, हंगामा होता रहा। जिलाधिकारी भी शिष्टमंडल से मिले और उन्हें, उन्होंने आश्वासन दिया कि इसकी जांच होगी और जो दोषी होंगे और उन पर कार्रवाई होगी। और जिलाधिकारी ने एसएसपी मुजफ्फरपुर को आदेश दिया कि अपने स्तर जांच करावें, जो दोषी हैं उन पर कार्रवाई करें। मित्रों, यह वर्दी का जो रौब है यह कितना दुखदाई है। और उन्होंने, मैंने जो शेर पढ़ा कि मैं अपनी ज़िंदगी को कुछ इस कदर शान से जीता हूँ, मुझसे टकराने वालों को औकात दिखा देता हूँ, और हेमंत कुमार ने अपनी औकात दिखा दी। जिस पुलिस के हाथ में अमन चैन काम कायम कर रखना, लॉ एंड ऑर्डर को व्यवस्थित रखना, और वह अपनी वर्दी का धौंस दिखाते हैं। और उन्होंने कहा कि इन लोगों ने उनके वर्दी को फाड़ने का प्रयास किया, पिस्तौल छीनने का प्रयास किया। पुलिस का वर्दी फाड़ने का हिम्मत कोई करता है क्या? पिस्तौल छीनने का कोई इतना हिमाकत कर सकता है क्या? यह एक शर्मनाक घटना है। इसकी जितनी भी निंदा हो कम होगी और जांच ईमानदारी से हो। जो भी दोषी हों, जो भी, चाहे पुलिसकर्मी दोषी हों, चाहे बस स्टैंड के कोई कर्मी दोषी हो या जय हनुमान बस ट्रेवल्स के ड्राइवर दोषी हों, उन पर कार्रवाई होनी चाहिए ताकि भविष्य में इस ढंग घटना की पुनरावृत्ति नहीं हो और सार्वजनिक स्थल पर इस ढंग से हुल्लड़बाजी नहीं हो। जिनके हाथ में लॉ एंड ऑर्डर कायम रख, रखना है और वह स्वयं हुल्लड़बाजी करते हैं और हंगामा खड़ा करते हैं, कितना दुखद है। स्थानीय पुलिस को बुला लेते हैं और मामला को, छोटे मामले को बड़ा से बड़ा बना बना देते हैं। अगर बस दस मिनट के बदले एक घंटा से ही खुल रही है तो इसकी शिकायत संबंधित अधिकारियों को करनी चाहिए थी। आपको कौन अधिकार दिया है कि आप अपने हाथ में लॉ एंड ऑर्डर लें और पूरी स्थिति को, माहौल को बिगाड़ दें?
कभी भी नहीं होनी चाहिए और किसी को इजाज़त नहीं मिलनी चाहिए। और ऐसे लोगों पर सख्त से सख्त कार्रवाई हो और जांच भी ईमानदारी से हो और समझौते के आधार पर मामले में एफआईआर नहीं होना, जो अब तक खबर आ रही है, यह भी एक दुखदाई पहलू है। आखिर उस महिला कर्मी के क्या दोष था कि आप उसको बेरहमी से पिटाई करके उसका हाथ आप तोड़ देते हैं? किसने आपको अधिकार दिया है? जिला प्रशासन, पुलिस प्रशासन को इस मामले में गहन जांच करना चाहिए और जो भी दोषी हो कार्रवाई होनी चाहिए। मैं यह नहीं कहता हूँ कि कोई पुलिसकर्मी है तो उसको बेवजह फंसा दें, अगर वो निर्दोष है तो उस पर कार्रवाई नहीं होनी चाहिए, दोषी है तो कार्रवाई होनी चाहिए। मित्रों, उम्मीद है यह वीडियो आपको पसंद आई हुई है तो इसे लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना नहीं भूलेंगे। जय हिंद, जय भारत।